हेलो नमस्कार मित्रों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Bhartiya knowledge में। आज का हमारा वीडियो है सपने में जाला देखने का क्या मतलब होता है एवं इससे जुड़ी हुई विभिन्न अवस्थाएं अगर हम सपने में देखते हैं तो हमारे जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं, लेकिन आपसे अनुरोध है अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को ज़रूर हिट कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंचती रहे। अब चलिए वीडियो को प्रारंभ करते हैं और बात कर लेते हैं कि सपने में अगर हम देखते हैं कि हमारे घरों में जो है जाला लगा हुआ है या हम सपने में है जो अपने घर की सफाई कर रहे हैं तो इसका क्या मतलब होता है। सामुद्रिक शास्त्र के अनुसार सपने दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं सपने सकारात्मक, दूसरे होते हैं सपने नकारात्मक। सपने कौन सकारात्मक होते हैं, कौन से नकारात्मक होते हैं, ये उनकी स्थिति पर निर्भर करता है कि सपना आपने किस स्थिति में देखा है। तो चलिए बात कर लेते हैं पहली स्थिति की, जिसमें हम देखते हैं कि हमारे घरों में जो है मकड़ी ने बहुत सारा जाला लगा रखा है और सपने में हम उसको साफ करने की चेष्टा कर रहे हैं या उस जाले को देखकर हम घबरा गए हैं, तो इसका क्या मतलब होता है। तो मैं आपको बता दूं कि आने वाले दिनों में आप जिस भी कार्य हेतु जो है कार्य कर रहे हैं, आपको लगेगा कि आने वाले दिनों में आपको उस कार्य में बहुत सारी जो है समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और हो भी सकता है कि आपको समस्याओं का सामना करना पड़े। तो इसलिए अपने मन को थोड़ा तैयार रखिए, आने वाली परेशानियों को निपटाने के लिए जो है अपने मन को जो है ताकतवर बनाइए और मन में दृढ़ विश्वास रखिए, आने वाले समय में जो भी कार्य होंगे वो सफल हो जाएंगे। अब बात कर लेते हैं सपने में जो है हम अपनी घर की सफाई करते हैं, जिसमें जाले वगैरह को हम हटाते हैं और कभी-कभार जो है जाले जो है हमारे हाथों में, हमारे कपड़ों में और हमारे जो है चेहरे पर भी आकर लग जाता है, तो इसका क्या मतलब होता है। अगर ये आपको सपना आता है तो ये भी एक नकारात्मक सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में अगर आपके जो है सपने में जाला आपको लपट गया है तो आने वाले दिनों में आपके जो धुर विरोधी हैं वो अपनी योजना में कामयाब हो सकते हैं, आपको परेशानी देने का वो कारण पैदा कर सकते हैं। इसलिए थोड़ा जो है आप सतर्क रहिए और अपनी योजनाओं पर भरपूर ध्यान दीजिए। ध्यान देने के कारण आपके आने वाले दिनों में समस्याएं उत्पन्न होने में थोड़ी जो है बाधा हो सकती है और आपका जीवन सुखमय बन सकता है। अब बात कर लेते हैं सपने में हम घर की सफाई करते हुए देखते हैं, जिसमें जाला वगैरह को हम आराम से साफ़ कर देते हैं और हमें साफ़ करने में कोई दिक्कत नहीं होती है और बिल्कुल जो घर है हम अपना साफ़ करके चमाचम कर देते हैं। अगर ऐसा सपना आता है तो ये सपना बेहद ही शुभ सपना होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले समय में अगर आप कोई भी कार्य कर रहे हैं, जैसे आप व्यापारी वगैरह हैं या आप जैसे स्टूडेंट हैं, एग्ज़ाम देने की जो है प्रैक्टिस कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि एग्ज़ाम क्लियर हो जाए, तो हो सकता है आपको सफलता मिल सकती है। वहीं अगर आप व्यापारी वगैरह हैं और चाह रहे हैं कि आपको व्यापार में काफ़ी अच्छा लाभ हो जाए और काफ़ी दिन से कोई डील प्राप्त करना चाहते हैं, तो निकट भविष्य में आपको डील प्राप्त हो सकती है, प्रॉफिट हो सकता है बिजनेस में। वहीं अगर आप एम्प्लॉय हैं तो हो सकता है आपको प्रमोशन मिल जाए। तो ऐसी स्थिति बनती है इस सपने के में।
अब बात कर लेते हैं सपने में हम देखते हैं कि हमारे घरों में बहुत सारा जाला आकर लग गया है और हम उसको जो है हटाने की कोशिश करते हैं लेकिन कामयाब नहीं हो पाते हैं, तो इसका क्या मतलब होता है? अगर यह सपना आपको आता है तो मैं आपको बता दूं कि आपकी जो आर्थिक सेहत है वो ख़राब हो सकती है और उसके अलावा जो है आपके घर में बीमारियां भी आ सकती हैं। इसके अलावा आय के साधन पर भी संकट मंडरा सकता है, तो इसलिए थोड़ा सावधान रहें। अब बात कर लेते हैं सपने में है जो स्त्रियां यह सपना देखती हैं जिसमें जो है जाले को वो साफ़ कर रही हैं और जो है बिल्कुल अपना घर बिल्कुल साफ़ कर दिया है उन्होंने, तो यह उनके लिए कैसा होता है? अगर यह सपना स्त्रियों को आता है तो ये मंगलमय होता है। इसका मतलब होता है कि आने वाले दिनों में जो है उनकी जो सास बहू या देवरानी जेठानी या पड़ोस में खटपट रहती है तो आने वाले दिनों में जो है उनके रिश्तों में मिठास आ सकती है। वहीं अब बात कर लेते हैं यह सपना अगर जो है बीमार व्यक्ति देखता है कि उसने अपने घर में जो जाला वगैरह है साफ़ कर दिया है तो उसके स्वास्थ्य में जो है लाभ होने की उम्मीद रहती है। और ऐसा होता है कि आने वाले दिनों में जो है दवाइयाँ उस पर काफ़ी ज़्यादा असरकारक होगी, जिससे वह जल्दी जल्द ठीक हो सकता है। वहीं अब बात कर लेते हैं कि सपने में जो है आप देखते हैं कि मकड़ियाँ जो है बहुत सारे कीड़ों को अपने जालों में फंसा रखा है, तो ये सपना नकारात्मक होता है। आने वाले जो है दुविधाओं का ये संकेत देता है।